How to fix OnePlus 9RT Touch Delay Response और अनरेस्पॉन्सिव Touchscreen प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने OnePlus की डिवाइस में Touch Delay Response और अनरेस्पॉन्सिव Touchscreen इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा जिसके मदद से आप अपने Touch Delay Response और unresponsive touch screen problem solve कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो आपको दोस्तों प्रॉब्लम हो रहा है unresponsive touch screen, touch delay response, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर Touch Delay Responses तो सबसे पहले सेटिंग पर जाइएगा। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको डिस्प्ले पर क्लिक करना है, उसके बाद एडवांस पर क्लिक करना है और अपना रिफ्रेश रेट उसको बढ़ा देना है, ठीक है। तो ultra smooth at a higher refresh rate आपको मिल जाएगा। तो 90 एच जेड आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। इससे दोस्तों आपके फ़ोन काफ़ी स्मूथ हो जाएगा और टच डिले नहीं होगा, ठीक है। तो ये आप सेटिंग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये एक बेसिकली सेटिंग ही है, तो आप इसको फॉलो करके देख सकते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे Touchscreen का प्रॉब्लम होते क्यों है, तो आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो प्रॉब्लम है वो परमानेंट हो रहा है या फिर रैंडम से ही प्रॉब्लम है। परमानेंट प्रॉब्लम पे होता है क्या है, आपके स्क्रीन डैमेज हो जाते हैं, डिस्प्ले डैमेज हो जाते हैं, तो उसके वजह से प्रॉब्लम होते हैं। अभी जो रैंडम प्रॉब्लम है वो तो दोस्तों कोई ना कोई वजह से, ठीक है, आपके यहाँ पे टच डिले होते हैं और अनरिस्पॉन्सिव Touchscreen का इशू होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का प्रॉब्लम है। तो अगर स्क्रीन क्रैक वगैरह है, डैमेज हो चुका है, तो दोस्तों आप सॉल्यूशन करने के बजाय किसी टेक्नीशियन के पास जाइए, स्क्रीन डिस्प्ले चेंज कीजिए, अपने आप ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए डिस्प्ले पर कोई भी क्रैक नहीं है, बस ऐसे आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों आप यहाँ पे कुछ सॉल्यूशन जो मैं आपको बताऊंगा उसको फॉलो करके देख सकते हैं। या फिर दोस्तों कई बार आपके स्क्रीन पे कोई प्रेशर पड़ जाते हैं जिसके वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम भी हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको चेक करवाना होता है टेक्नीशियन का पास जाके भी, लेकिन अगर स्क्रीन पे डैमेज नहीं है तो क्यों ना दोस्तों यहाँ पे सॉल्यूशन किया जाए, ठीक है।
तो सबसे पहले तो आपको मोबाइल टेम्परेचर भी चेक करना है। अगर मोबाइल टेम्परेचर वगैरह दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हॉट हो रखा है या फिर काफ़ी ज़्यादा ही कोल्ड है तो भी दोस्तों उसके वजह से प्रॉब्लम होते हैं। एक नॉर्मल टेम्परेचर के अंदर पे होना चाहिए, टेन डिग्री सेल्सियस से लेके फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। तो ये दोस्तों जो है नॉर्मल आपका टेम्परेचर होगा मोबाइल का। तो ये अब सबसे पहले तो फ़ोन को टच करने के बाद ही पता चलेगा, तो वो आप चेक करके देखिए। साथ ही साथ आपका जो यहाँ पे दोस्तों चार्जिंग है उसको भी चेक करना होगा। चार्जिंग दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, कभी कभार चार्जिंग का जो केबल होता है, डाटा केबल, वो दोस्तों अनसपोर्टेड हो जाते हैं, पिन वगैरह डैमेज हो जाते हैं। उसके वजह से जब आप ऐसा कोई डैमेज पिन अपने मोबाइल पे प्लग करोगे तब दोस्तों मोबाइल का टच अनरिस्पॉन्सिव डेफिनेटली होगा, और ये मैंने खुद से भी प्रॉब्लम्स फेस करके भी देखा है, ठीक है। तो जब आप चार्जिंग का जो डाटा केबल है उसको चेंज करोगे तो ही प्रॉब्लम सॉल्व होगा। अभी दोस्तों इनस्टेबिलिटी वोल्टेज, ठीक है, नेक्स्ट पे है इनस्टेबिलिटी वोल्टेज। अगर आपका वोल्टेज जो है वो भी दोस्तों बिल्कुल स्टेबल नहीं है, अप एंड डाउन होते रहते हैं, तो दोस्तों उससे आपके मोबाइल पे काफ़ी ज़्यादा जो है इफेक्ट हो सकते हैं। तो उस वक्त दोस्तों आपको चार्जिंग नहीं करना है। साथ ही साथ मोबाइल के स्क्रीन पे कोई भी प्रोटेक्टर लगा हुआ है, कोई भी कवर वगैरह जो है आपकी स्क्रीन को टच हो रहा है, ठीक है, उसका एज टच हो रहा है, तो आपको रिमूव कर देना है। उसके बाद कुछ भी अनरिस्पॉन्सिव टच वगैरह नहीं होगा। And water stand, water stand या फिर कोई भी पसीना वगैरह, ठीक है, लगा हुआ नहीं होना चाहिए आपके डिस्प्ले पर, और आपका डिस्प्ले जो है पूरी तरीके से क्लीन होना चाहिए और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप सबसे पहले तो ये सारे चीज़ फॉलो करके देख सकते हैं। अभी दोस्तों ये सब तो आपको ध्यान रखना होगा आपके मोबाइल के लिए, ठीक है। तो ये सारे चीज़ फॉलो कीजिए। अभी नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, आप अपने मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए। पावर ऑफ बटन पे टैप एंड होल्ड कीजिए। पावर ऑफ के बटन पे जो आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे दो सेकंड क्लिक करके रखना है, ओके कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओके करोगे दोबारा से चेक करके देख सकते हैं प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो मोबाइल के स्पेस वगैरह चेक करें, स्टोरेज को फ्री अप करें, अनवांटेड एप्लीकेशंस को डिलीट करें, कोई बैड एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रखा है, अननोन वेबसाइट से ऐप्स इंस्टॉल किया है तो उनको डिलीट करें, और उसके बाद सॉल्व होगा आपका प्रॉब्लम। अगर इससे सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो सेटिंग पर जाए, सिस्टम पर क्लिक करें नीचे जाके, ठीक है, स्क्रॉल डाउन सिस्टम पर जाइए, उसके बाद सिस्टम अपडेट पर क्लिक करके मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं होते तो सिस्टम पर क्लिक करें, बैकअप पर जाके सबसे पहले तो आप बैकअप कर लीजिए अपने मोबाइल को, उसके बाद रीसेट पर जाए और इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करके इरेज ऑल डेटा पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपका मोबाइल कम्प्लीटली क्लीन हो जाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट करने के बाद आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मेक श्योर आप डेटा को बैकअप कर ले, वरना सब कुछ डेटा चला जाएगा। ठीक है, अगर इम्पोर्टेंट है तो बैकअप करें, अगर नहीं है तो बस डायरेक्टली फैक्ट्री डेटा रीसेट करें, उसके बाद सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। बाय एनी चांस सारे सॉल्यूशन के बाद भी नहीं हो रहा है तो आप टेक्नीशियन की मदद ले लीजिए। आज के लिए बस इतने, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.